जिस पुराने कबाड को आप ठैक देते हैं या फिर कबाडी को बेच देते हैं उसी कबाड से दक्षणी दिल्ली नगर निगम ने एक बहतरीन पार्क तयार किया है इसे नाम दिया गया है Waste to Wonder Park इस पार्क में व्यापकता भाव्यता सुन्दर्ता के सासाथ इन प्रतिकृतियों के पुरातन महत्वी की वज़े से दिल्ली को नई पहचान मिलेगी साथ एकड में कलाकारों के सधे हुए हाथों से तयार प्रतिकृतियों अपनी खासियत की नायाब दास्तान है यहां आइफल टावर की उंचाई 60 फीट है इसे बहत खुप्सुरत लाइटों से सजाया गया है पीसा की मिनार असली की तरह ही थोड़ी सी जुक्की हुई है इसकी उंचाई 25 फीट है मिस्र के पेरामिड 18 फीट, रोम के कलोजियम की 15 फीट, ब्राजील की क्राइस्ट रीडीमर की उंचाई 25 फीट है इसके लावा 30 फीट की अमेरिका की प्रसिद्ध स्टेचू और लिबर्टी की रेप्लिका है वहीं भारत की शान, ताज महल भी 20 फीट उंचा और बहत उपसुरत बनाया गया है इन सभी रेप्लिका को बनाने में स्क्रेप मेटल का इस्तेमाल हुआ है जैसे पुराने खंबे, खराब लोहा, गालियों का बचा हुआ स्क्रेप, ताज महल का उपरी गुंबद, साइकल की रीम से बनाया गया है इसी तरह बागी अजूबे भी अंगल, नटवोल्ट, साइकल, मेटल शीट, आटोमवाइल पार्ट, पुराने बरतन और बेकार पड़े लोहे से बनाये गये है पार्क को तयार करने की लागत परीब साड़े साथ करोड़े वहीं सातों अजूबों को बनाने में डेल सो टन कबाल का अस्तमाल हुआ है इस पार्क कर निर्मान करके दक्षिन दिली नगर निगम ने कच्रे का प्रसंस करन करके शहर की सुंदरता बढ़ाने की पहल के रूप में किया है